हेलो एट क्लास आपका जो निया चैप्टर अप स्टार्ट होता है जोग्रिफी का ही स्टार्ट हो रहा है नैच्रल रिसोर्स लैंड वाटर और सॉल के ऊपर है सेम थोड़ा सा जो पीछे आपने जो चैप्टर पढ़ा है नैच्टरल डिसोर्स उससे थोड़ा सा मेल खाता ये चैप्टर ही आपका तो लेकिन थोड़ा टॉपिक से लग लगए आए समझते हैं पहला आपका आता है लैंड के बारे में देखें लैंड क्या क्या होता है अब देखें सबसे में चीज़ यह है कि आप कहां रह रहे हो आप बिल्डिंग्स बना रहे हो कहां बना रहे हो आप अग्रिकल्चर कर रहे हो कहां कर रहे हो लैंड के उपर कर रहे हो आप survive कहा कर रहे हो land के ओपर कर रहे हो तो आपके लिए land जो है बहुत जरूरी है ठीक है तो we live on land हम रहते हैं land के ओपर and perform हम perform करते हैं और economic जो मरी activities होती है on land के ओपर हम economically जो भी हम काम करते है activities करते हैं वो कहां करते हैं land के ओपर करते हैं land is a natural resource of great importance देखिए जमरा लैंड है बहुत इंपोर्टन है और यह एक नैच्रल रिसोर्स है यह ठीक है इच सपोर्ट नैच्रल वेजिटेशन लाइफ वाइड लाइफ एकोनोमिक एक्टिविटीज ट्रांसपोर्ट एंड कॉम्निकेशन सिस्टम देखिए जितना भी आप मैं कहूं कि ह अब आपको बताया है वेजिटेशन से एग्रीकल्चर है वाइड लाइफ जीवजनतु है ट्रांसपोर्ट की अक्टिविटी है तो जितनी भी सारी अक्टिविटी वो कहां आ रही है आपके लैंड के उपर ही तो हो रही है तो फॉर एनी कंट्री लैंड इस असस्टों फा इस इसको लेकर देखिए लैंड के अंदर तीन चीज़ा आती है आपकी माउंटेंस आइलान प्लाइटू और प्लेंड इस अपर देखिए पहला कि आते है अब आप 43% एरिया जो है वह क्या है प्लें एरिया आपका मैं आपको फीगर में दिखा हूं मैं आपसे ड्रॉब क जहां पर आपको मिनेरल्स बगरा मिलते हैं आपके रिसोर्स बगरा होते हैं फॉसल फ्यूल्स होते हैं ठीक है मिनेरल्स फोरेस्टी सब इसे आपको आपको प्लेटूज में मिलेंगी तो हम सबसे बहले स्टार्ट करते हैं माउंटेंस के बारे में माउंटेंस में माउंट उन्हीं में जो snowfall होता है वो भैइती है वो पिगलती है पानी जो snowfall पिगल के वो होता है वो आपकी rivers में जाती है ठीक है उसकी बात है these rivers bring allewal soil to form fertile plain also देखें जो पानी होता है अपने साथ क्या करते है जतनी fertile जो होती है वो allewal soil को मिलती है ठीक है अगर बारिश होगी तो बा जीव जन्तूज के लिए माउंटेन एफेक्ट करता है क्लाइमेंट के ऊपर भी करता है जो पहाड होते हैं माउंटेन्स होते हैं वो क्लाइमेंट पर काफी असर पड़ता है उनका दफ मालेस एक्टा बैरियर जो हिमालेस वो कैसे एक्ट करते हैं मौंसून जो हवाय चलती है उनके लिए उनके रास्ते में उनके पाथ पर क्या करती है वेरिस बन जाती है तो इससे क्या होता है इंडिया में क्या होता है गर्मी के समय में क्या होता है इसी कारण से क्या होती है रेंफॉल होती है ठीक है अब इसमें आता है कॉनिफर्स ट्रीज देट ग्रो इन माउंटे काफी अच्छी हम कमेशल का मतलब होता है पैसे कम्वाना अब इसमें माउंटें में आपको याद करने के लिए लिए तो आपने की लिए कर लिए अब आता है फ्लाटू ए प्लाटूस फ्लाटूस लाइसे को जूसे में कर सकते हैं तर ल हम सायर प्रेटेश सकते हैं प्रेल स्पल्टेव्ट साल ऩुल्जय कोफील है तो सबसे जाधे उत तो इस बहुर ज्रुड़रिया था था दो सकते हैं अबात सोइल था निबस वर देखान रखए साल यह आपके फेमस प्लैक्टूइज मैं आपको बताया थे लिखने था आपने याद भी कर चुके हैं आपका नेक्स ट्विक प्लैन एरिया के होता था थी आर फॉर्टाइल होती है लो ल्टी अल्टूट होता है इसके अंदर इसमें देखिया क्या क्यों है लार्स बैं है अपलिटर अगरीकल्चर्ट हे वे अगरीकल्क करते हैं इनको मींस ऑफ ट्रांस्पोर्ट कम्यूनिकेशन नहीं हैं प्लेन इरिया पर हिस्ट लिखा निया त्रीम्हां प्लाडविय्ग एक्टिरीमान के लिखा हूँ है , आप पुतुलस के लिखा हूँ है अब निया ट्राप अब इस दोब करेंगे हमालेज और देखिए ईंसत्रे लोगे इस दाइए पोरे उपर होथा मैंप में दिखांगे वी तीक है इस देखेंहरा है है वहाई पीक क्ला किट्वया को है अगे क्या है? आगे इसमें हांता है मेजर रिवर ने पूतरा होते हैं नाहस औस ब्रवू मोना पूतरा बहन पूतरा इतने भी ही ही यहीं से निकल के जाती है सारी कि सारी रिवर्ड मूतर हскु 검 one जाता है ह definingी हिमादुर को अगला हमाचल these are a अपने से कहँ ऐसी हमांच वह सिटेशन है कि अब कुभी हुर्ष PA इधित वी को शीनियम होती है यापर शीवाले दूम्हा रहा है 좋। नदरन प्लेन में आता है इसमें इंडस जो दिखिए मैं मैप से बताऊंगी इसमें पर यहां पढ़ लीजिए इन इस ट्रिबूटरी जेलम, चेनव, रवी, शतलूच एड़ वेस्ट देखिए इंडस कहाँ पर है यहां पर इंडस है इंडस कहाँ पर देखेंगे तीन रिव पर निकल नामत्त ट्रिवूट्री जेलम है चेनव है रवी है सतुत आपको याद रखनी पड़ेंगी ए तिक है उसके बाद गंगा एंड इस ट्रिवूट्र लाइका यम्ना चंबल बेतवा एंड सनद सेंटर अब यह कहां कहां पर आई देखिए यह बलकु सेंटर में कहां किनों पर ऑने पर हैं तो देखिए यहां पर आपकी गंगा को यहां से निकल भी निकल दी किनल दिए यह आपकी बिलकूल एस्टयों डिक पहर देख Neo lang कि आपको याद रखना हoudं कि बिलकूल से निकलती है और इंडतनी कंपाँ से निकलते हैं आज सिक निकल लिए 17 busy doись यह पर हाइस्ट इन इंडिया के अंदर है दो नदरन प्लेंस हैविली कल्टिवेड जो ऊपर का जो पार्ट होता है इंडिया का सबसे बन नदरन जहां पर कौन कौन सी क्रॉप्स होते हैं राइस बीर शुगर के जूट यह सब क्रॉप किया जाता है यह मैं आपको समझाऊंगी लेकिन अभी नहीं, नेक्स्ट वीडियो में, ओके?